जय हिंद दोस्तों, मैं हूं आपका दोस्त के बी। तो हम लोग पिछले छः माह यानी कि January से लेकर के जून 2021 के बीच में जो भी हमारे करंट अफेयर के सर्वश्रेष्ठ प्रश्न रहे थे उन सभी प्रश्नों को यहाँ पर डिस्कस कर रहे थे। तो इसी क्रम में 300 प्रश्न ऑलरेडी हम लोग डिस्कस कर चुके हैं और आज के इस वीडियो में भी हम लोग 100 प्रश्नों को डिस्कस करेंगे। तो मैं आपसे यही रिक्वेस्ट करूंगा कि अगर आप पूरा वीडियो देखते हैं तो इसको एज ए टेस्ट के समान लीजिएगा और नीचे लास्ट में कमेंट करके ये जरूर बताइएगा कि आपने इन 100 में से कितने प्रश्नों का सही उत्तर दिया है। वीडियो अगर आपको पसंद आता है तो इसे लाइक भी कर सकते हैं और बाकी के वीडियो को देखने के लिए ऊपर के आई बटन पर क्लिक करिए, वहां पर सभी वीडियो की लिंक आपको मिल जाएगी। तो चलिए इस वीडियो की शुरुआत करते हैं। पहला प्रश्न है कि January 2021 में किस राज्य की सरकार ने बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ योजना के अंतर्गत पंख योजना को लॉन्च किया? तो इसे लॉन्च कर दिया है मध्य प्रदेश की सरकार ने, यानी कि इस प्रश्न का ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा करेक्ट। अब योजना है क्या? तो बस आपको इतना याद रखना है कि ये योजना मुख्य रूप से हमारी लड़कियों के लिए शुरू की गई है, जिससे वे थोड़ा और ऊपर उड़ सकें। ऊपर उड़ने का मतलब यह है कि उनके सामने जो भी बाधाएं होती हैं या जो भी उनको दिक्कतों का सामना करना पड़ता है उनको दूर करने के लिए इसकी शुरुआत की है एमपी की सरकार ने। तो ऑप्शन हमारा यहाँ पर सी यानी कि मध्य प्रदेश होगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि 21 January 2021 से ट्राईलेटरल मिलिट्री अभ्यास एम्फेक्स 21 का आयोजन कहाँ पर हुआ है? तो ध्यान रखेंगे ये जो हमारा अभ्यास है इसका आयोजन हुआ अंडमान और निकोबार में, यानी कि इस प्रश्न का ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा करेक्ट। तो ये हमारा ट्राईलेटरल अभ्यास था, यानी कि हमारे तीनों सेनाओं ने इसमें पार्टिसिपेट किया, आर्मी भी शामिल हुई थी, नेवी भी थी और इंडियन एयरफोर्स भी शामिल हुई थी। और अंडमान और निकोबार के साथ साथ जो हमारा बे ऑफ बंगाल का रीजन है या अंडमान सी है, वहां पर इस अभ्यास का आयोजन हुआ था। तो ऑप्शन सी हो जाएगा करेक्ट। वीडियो में हम लोग आगे बढ़ें उससे पहले मैं आपको बता दूं कि अगर आने वाले समय में आपको Group D या फिर SSC सीजीएल का एग्जाम देना है तो उसके लिए जीके और करंट अफेयर की डेली मेरी क्लास होती है Unacademy के ऊपर। एक क्लास दिन में 12 बजे होती है, दूसरी क्लास जो कि सिर्फ और सिर्फ आपके Group D के लिए है वो 3:30 बजे होती है। तो इन क्लासेज को आप लोग ज्वाइन कर सकते हैं। मेरी प्रोफाइल की लिंक आपको मिल जाएगी, उसके ऊपर क्लिक करिए और उसके बाद में अपना गोल चूज करिए और फिर आप मुझे वहां पर फॉलो कर लीजिए, जिससे आपको जब भी मेरी क्लास हो तो उसके बारे में नोटिफिकेशन मिल जाए। और पूरे जून महीने में Unacademy के ऊपर जो भी हमारे कोर्स हैं उन सभी के ऊपर इस समय एक शानदार ऑफर चल रहा है। तो अगर आप SSC एग्जाम की तैयारी हमारे देश के जो बेस्ट एजुकेटर हैं उनके साथ में करना चाहते हैं तो आप यहाँ पर SSC का कोर्स ले सकते हैं, जो कि आपको सिर्फ 5850 में पड़ेगा। इसमें भी आपको 10% का कैशबैक मेरी तरफ से दिया जाएगा अगर आप कोड यूज करते हैं KV10। इसके साथ साथ Unacademy के ऊपर जितने भी आपके कोर्स हैं हर कोर्स में आपको मेरा कोड यूज करने पर 10% का Discount मिलेगा और मेरी तरफ से 10% का कैशबैक भी आपको मिलेगा। तो ये लाभ सिर्फ आप लोगों के लिए है, तो इसी महीने आप इसका लाभ उठा सकते हैं। चलिए अब हम आते हैं अपने अगले प्रश्न पर।
अगला हमारा प्रश्न है कि January 2021 में मार्सिलो डी सोसा पुनः किस देश के राष्ट्रपति बन गए हैं? तो ये आपके बन गए हैं पुर्तगाल देश के। ऑप्शन हमारा यहाँ पर ए हो जाएगा करेक्ट। पुर्तगाल की बात हुई है तो याद रखिएगा ये आपके यूरोप का एक देश है, राजधानी इसकी आपको लिस्बन में मिलेगी। पीएम यहाँ के कौन है? तो एंटोनियो कोस्टा पीएम है और यूरो यहाँ की है मुद्रा, तो ए होगा आपका करेक्ट। अगला प्रश्न आपके सामने है कि January 2021 में किस शहर में डीआरडीओ के एकीकृत हथियार प्रणाली डिजाइन केंद्र का उद्घाटन किया गया? तो इसका जो उद्घाटन है वो आपके हुआ है कहाँ पर? हैदराबाद में। कहाँ पर? हैदराबाद में जो हमारे उपराष्ट्रपति हैं राजनाथ, उपराष्ट्रपति हैं एम वी नायडू जी, उनके द्वारा हैदराबाद में इसका उद्घाटन किया गया। तो डी आपका हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि January 2021 में किस राज्य की सरकार के द्वारा एम सैंड पॉलिसी को जारी किया गया? तो ये जो पॉलिसी है इसे जारी कर दिया है राजस्थान की सरकार ने, यानी कि आपका ए हो जाएगा करेक्ट। आप सभी को यह ध्यान रखना है कि हमारे यहाँ पर जो सुप्रीम कोर्ट है, सुप्रीम कोर्ट ने कहा था कि 2017 से जो आपके नदी के किनारे माइनिंग होती है या जो आपके नदी के किनारे बालू की खुदाई होती है उस पर रोक लगा दिया था। तो इसी के कारण अब इन्होंने इसके बजाय बजरी का यूज करने के लिए एम सैंड पॉलिसी की घोषणा की है। तो ऑप्शन हमारा ए राजस्थान होगा यहाँ पर करेक्ट। अगला प्रश्न है कि प्रोजेक्ट लोन किस कंपनी का एक महत्वाकांक्षी परियोजना है? ध्यान रखिएगा ये जो परियोजना है वो गूगल की थी, यानी कि अल्फ़ाबेट की थी। 2011 में इन्होंने इसको शुरू किया था। उद्देश्य इनका ये था कि ये लोग अंतरिक्ष में भेजेंगे गुब्बारा और इस गुब्बारे के माध्यम से जो भी हमारे दूरदराज वाले क्षेत्र होंगे वहाँ पर इंटरनेट का कनेक्शन दिया जाएगा। तो ऑप्शन यहाँ पर सी यानी कि अल्फ़ाबेट हो जाएगा करेक्ट। अब इसके बारे में नई अनाउंसमेंट ये है कि January 2021 ने 21 से अल्फ़ाबेट ने इस प्रोजेक्ट को अपने कर दिया है बंद। तो ध्यान रखेंगे नाम इसका था यहाँ पर प्रोजेक्ट लून और ये था अल्फ़ाबेट यानी कि गूगल का। अगला प्रश्न है किस राज्य की सरकार के द्वारा एक पौधा सुपोषित बेटी योजना को लॉन्च किया गया? तो ये यहाँ पर लॉन्च कर दिया है किसने? हमारे महाराष्ट्र, सॉरी राजस्थान की सरकार ने। तो ऑप्शन आपका यहाँ पर बी हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि भारतीय रेलवे के द्वारा किस नाम से भारत की जो सबसे लंबी मालगाड़ी है इसको शुरू किया गया? तो ध्यान रखेंगे इसका नाम है वासुकी। क्या नाम है? वासुकी इसका नाम है। तो ऑप्शन हमारा बी हो जाएगा करेक्ट। वासुकी अगर हम लोग बात करते हैं तो ये आपके भिलाई से जोड़ेगी कोरबा को। टोटल 224 मीटर किलोमीटर का ये डिस्टेंस आपका ट्रैवल करेगी और सबसे लंबी ट्रेन है हमारे यहाँ की। लंबी का मतलब ये है कि ये जो हमारी मालगाड़ी है इसकी जो टोटल लेंथ है वो आपकी है 3.5 किलोमीटर। तो ध्यान रखिएगा नाम इसका है वासुकी। अच्छा चलिए कमेंट में आप में से कुछ लोग बताइएगा कि वासुकी आखिर में नाम किसका है जिसके नाम पर इस ट्रेन का नाम रखा गया है। अगला प्रश्न है कि January 2021 में काजा क्लास किस देश की पहली महिला प्रधानमंत्री बनी है? तो काजा क्लास की बात करते हैं तो ये बन गई है एस्टोनिया की। कहाँ की? ये आप देख सकते हैं ये है एस्टोनिया। एस्टोनिया की राजधानी तलिन में है और यहीं की पहली महिला पीएम बनी है, नाम इनका है काजा कालिस। तो ऑप्शन आपका सी हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि मई 2021 में पीएम मोदी के द्वारा कितने रुपए के पीएम केयर्स फॉर चिल्ड्रन योजना की घोषणा की गई? तो ये आपकी होगी टोटल 10 लाख रुपए की। कितने रुपए की?
10 लाख रुपए की योजना है, तो ऑप्शन सी हो जाएगा करेक्ट। इसके अलावा हमारे ऐसे बच्चे जिन्होंने अपने माँ बाप दोनों को खो दिया है, उनको आयुष्मान भारत के अंतर्गत 5 लाख रुपए का बीमा भी इसके अंतर्गत दिया जाएगा। अगला प्रश्न है आपके सामने कि मई 2021 में आयोजित एशियाई मुक्केबाजी चैंपियनशिप में पूजा रानी ने कौन सा पदक जीता? तो पूजा रानी ने यहाँ पर जीता है स्वर्ण पदक। बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण है, ध्यान रखिएगा। पूजा रानी को यहाँ पर 75 किलोग्राम में स्वर्ण पदक मिला है। अगला प्रश्न है कि मई 2021 में किस देश के द्वारा थ्री चाइल्ड पॉलिसी लाने की घोषणा की गई? तो ये जो घोषणा है वो अभी कर दी है चाइना ने। किसने? चाइना ने ये कहा है कि हमारे यहाँ बच्चे थोड़े कम पैदा हो रहे हैं, तो अब इन्होंने कहा है थ्री चाइल्ड पॉलिसी लाने की। वैसे इसके लिए ये लोग भारत से भी लोगों को ले जा सकते थे, लेकिन अब ध्यान रखिएगा कि टू पॉलिसी जो है इसको इन्होंने थ्री पॉलिसी में कंडक्ट कर दिया, बदल दिया है। अगला प्रश्न है कि मई 2021 में जीएसटी परिषद ने कोविड नाइन्टीन सामग्री पर छूट की जांच के लिए किसकी अध्यक्षता में आठ सदस्यीय समिति का गठन किया? तो इसके अध्यक्ष होंगे कोनराड संगमा, जो कि हमारे मेघालय के सीएम हैं। तो ऑप्शन हमारा यहाँ पर बी हो जाएगा करेक्ट। तो बस आपको ध्यान रखना है, आठ सदस्यीय टोटल समिति थी जिसके हमारे अध्यक्ष थे यहाँ पर कोनराड संगमा। अगला प्रश्न है कि मई 2021 में प्रकाशित पुस्तक लैंग्वेज ऑफ ट्रुथ एसे 2003 टू 2020, इस पुस्तक के लेखक कौन है? बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण पुस्तक है, ध्यान रखिएगा, आपकी परीक्षा में 100% पूछी जाएगी। और इसके लेखक है सलमान रुश्दी साहब। किसने लिखा है? सलमान रुश्दी साहब के द्वारा लिखी गई ये पुस्तक है। नाम इसका है लैंग्वेज ऑफ ट्रुथ एसे 2003 टू 2020। अगला प्रश्न है कि मई 2021 में इजराइल द्वारा हमास के ऊपर किए गए हमले का कोड नाम क्या था? तो इसका नाम रखा गया ऑपरेशन गार्जियन ऑफ वाल्स। क्या है? ऑपरेशन गार्जियन ऑफ वाल्स, यानी कि इस प्रश्न का ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा करेक्ट। आप सभी को पता होगा कि मई महीने में इजराइल और जो फिलिस्तीन का एक ग्रुप है हमास, उसके बीच में काफ़ी ज़्यादा लड़ाई हुई और उसी दौरान जो इजराइल के द्वारा यहाँ पर हमला वगैरह किया गया उसी का नाम रखा गया था यहाँ पर operation guardian of the walls. तो सी हो जाएगा यहाँ पर करेक्ट। अगला प्रश्न है कि मई 2021 में नैनो बायोटेक्नोलॉजी रिसर्च सेंटर द्वारा नैनो यूरिया लिक्विड विकास विकसित किया गया, तो इसका मुख्यालय आपको कहाँ पर मिलेगा? ध्यान रखिएगा गुजरात के करोल में इसका मुख्यालय है, तो ऑप्शन हमारा यहाँ पर डी हो जाएगा करेक्ट। कहाँ पर है? गुजरात के करोल में आपको इसका मिलेगा। और इफ्को के द्वारा जो विश्व का पहला नैनो यूरिया लिक्विड है इसको यहाँ पर लॉन्च किया गया। गांव वालों को पता होगा कि यूरिया हमारी दानेदार होती है, इसको हम लोग जाके ऐसे फेंकते हैं खेतों में, लेकिन ये जो आपकी लिक्विड आई है इसको आप लोग पानी में घोल करके खेतों में डाल सकते हैं। अगला प्रश्न है कि मई 2021 में किसके द्वारा अब तटीय गश्ती पोत आईसीजीएस सजग को कमीशन किया गया? तो इसे अभी कमीशन किया है अजीत डोभाल साहब ने। कौन है? अजीत डोभाल, जो कि हमारे राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार हैं, उन्हीं के द्वारा गोवा शिपयार्ड लिमिटेड के द्वारा बनाया गया इसको कमीशन किया गया है।
अगला प्रश्न है कि मई 2021 में वन वेब कंपनी के द्वारा 36 लो अर्थ ऑर्बिट सैटेलाइट को लॉन्च किया गया, तो वन वेब की पेरेंट कंपनी का नाम क्या है? तो ध्यान रखेंगे हमारे यहाँ की जो भारती एयरटेल है और यूके की जो सरकार है उनकी संयुक्त कंपनी है, नाम इसका है वन वेब। तो इसने अभी इंटरनेट प्रोवाइड करने के लिए 36 लो अर्थ ऑर्बिट सैटेलाइट को लॉन्च किया है, तो ऑप्शन हमारा यहाँ पर सी हो जाएगा करेक्ट। ध्यान रखिएगा भारतीय ग्लोबल की ये कंपनी है। अगला प्रश्न है कि इंडियन इंटरनेशनल फिल्म फेस्टिवल के इक्यावनवें संस्करण में किस देश के पाब्लो सेसर जूरी के अध्यक्ष थे? तो ये थे आपके अर्जेंटीना के। कहाँ के थे? अर्जेंटीना के थे। तो ऑप्शन हमारा यहाँ पर सी हो जाएगा करेक्ट। तो बस आपको याद रखना है कि अर्जेंटीना के थे यहाँ पर पाब्लो सेजर, जो कि आपकी जूरी के अध्यक्ष थे। अगला प्रश्न है कि मार्च 2021 में किस राज्य में चौथे वैश्विक आयुर्वेद महोत्सव का आयोजन किया गया? तो इसका आयोजन हुआ था आपके केरल में। आसान सा प्रश्न है, केरल में इसका आयोजन हुआ था, तो ध्यान रखिएगा बी हो जाएगा यहाँ पर करेक्ट। अगला प्रश्न है कि दादा साहब फाल्के पुरस्कार दक्षिण 2020 में किसे बेस्ट अभिनेता के पुरस्कार से सम्मानित किया गया? तो बेस्ट अभिनेता का जो पुरस्कार है वो मिला था धनुष को। किसे? धनुष को मिला था। बेस्ट अभिनेत्री का जो पुरस्कार है ये ज्योतिका को मिला और बेस्ट निर्देशक का पुरस्कार आर पार्थिबन को मिला था। अगला प्रश्न है कि January 2020 में किस केंद्रीय मंत्री ने खिलौनों के विनिर्माण को बढ़ावा देने के लिए टाइकोथॉन 2021 को लॉन्च किया था? तो इसे लॉन्च किया था रमेश पोखरियाल निशंक और डॉक्टर जितेंद्र सिंह ने। तो ऑप्शन आपका यहाँ पर ए और बी हो जाएगा करेक्ट। तो बस आपको ध्यान रखना है कि हमारे देश में जो खिलौने का निर्माण है उसको और ज़्यादा बूस्ट करने के लिए टाइकोथॉन 2021 का आयोजन किया जा रहा है। अगला प्रश्न है कि भारत के द्वारा अंटार्कटिका के लिए चालीसवें भारतीय वैज्ञानिक अभियान को किस राज्य से रवाना किया गया? बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण प्रश्न है। तो ये आपका रवाना हुआ है गोवा से। कहाँ से? गोवा से रवाना हुआ। तो ऑप्शन आपका हो जाएगा सी यहाँ पर करेक्ट। अब अंटार्कटिका की बात हुई है, रिसर्च की बात हुई है, तो ध्यान रखिएगा हमारे तीन रिसर्च स्टेशन आपको मिलेंगे अंटार्कटिका पे। सबसे पहला दक्षिण गंगोत्री है, उसके बाद में था भारती और फिर है मैत्री। तो इन तीनों के बारे में ध्यान रखिएगा, ये तीनों आपको मिलेंगे अंटार्कटिका पे। अच्छा, बात हुई है अंटार्कटिका की, तो आपको नीचे कमेंट में बताना है कि आर्कटिक पर जो हमारा रिसर्च सेंटर है उसका नाम क्या है, नाम नीचे कमेंट में बताइएगा। अगला प्रश्न है कि food safety and standard authority of India ने January 2022 तक सभी तेलों व वसा को ट्रांस फैट को कितने प्रतिशत रखने के दिशा निर्देश दिए हैं? तो इन्होंने कहा है कि जो आपकी चर्बी होती है उसको आप रखेंगे दो परसेंट। कितना? दो परसेंट रखेंगे, तो ऑप्शन आपका बी हो जाएगा करेक्ट। वैसे आपको ध्यान रखना है कि जो हमारा वर्तमान ईयर है यहाँ पर पाँच परसेंट करना है, यहाँ पर पाँच परसेंट से घटाकर तीन परसेंट करना है और अगले साल तक इसको दो परसेंट करना है, ऐसा कहा है food safety and standard authority of India ने। डब्ल्यू एच ओ का टारगेट क्या है? तो डब्ल्यू एच ओ का टारगेट ये है कि जो ये ट्रांस फैट होता है इसको हम लोग 2023 तक दुनिया से कर देंगे समाप्त। तो ये ध्यान रखिएगा टू परसेंट आपका टारगेट है 2022 का।
अगला प्रश्न है कि भारत सरकार के द्वारा किस राज्य में विश्व का जो सबसे बड़ी तैरने वाली सौर ऊर्जा परियोजना है इसका निर्माण किया जाएगा? तो इसका निर्माण होगा आपके मध्य प्रदेश में। कहाँ पर? मध्य प्रदेश में जो खंडवा जिला है वहाँ पर ओमकारेश्वर बांध पर इसका निर्माण होगा। टोटल इसकी क्षमता होगी 600 मेगावाट। तो अभी ये बनेगा आपका, और आपको इससे पहले मैंने बताया था रामगुंडम वाला जो कि तेलंगाना में है वो आपका बन चुका है, तो उसकी क्षमता 100 मेगावाट थी और इसकी क्षमता होगी जब बनेगा 600 मेगावाट। अगला प्रश्न है कि January 2021 में किस शहर में भारत के पहले coalition for epidemic preparedness innovations lab का उद्घाटन किया गया? तो इसका उद्घाटन आपके हो गया कहाँ पर? हरियाणा में। हरियाणा में आपको मिलेगा फरीदाबाद जिला, जहां पर इसका उद्घाटन हमारे स्वास्थ्य मंत्री डॉक्टर हर्षवर्धन के द्वारा किया गया। तो ऑप्शन आपका यहाँ पर ए हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि मार्च 2021 में विश्व का जो सबसे लंबा रेलवे प्लेटफॉर्म है इसका उद्घाटन कहाँ पर किया जाना था? तो ये उद्घाटन अभी हुआ नहीं है फिलहाल। ध्यान रखिएगा जब भी उद्घाटन होगा तो ये आपका बन रहा है कर्नाटक में। हुबली रेलवे स्टेशन का जो प्लेटफॉर्म होगा वो अब दुनिया का सबसे लंबा होगा। वर्तमान में गोरखपुर वाला है उत्तर प्रदेश का, तो लंबा जब बन करके तैयार होगा तो वो हो जाएगा कर्नाटक का, जिसका नाम है हुबली रेलवे स्टेशन। तो अच्छे से इसके बारे में याद रखेंगे। अगला प्रश्न है कि भारत सरकार ने किसकी अध्यक्षता में दक्षिण एशिया ऊर्जा सुरक्षा के लिए उच्च स्तरीय समूह का गठन किया है? तो इसके आपके अध्यक्ष होंगे राम विनय शाही। कौन है? राम विनय शाही हैं। तो ऑप्शन हमारा बी हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि January 2021 में स्मॉल फाइनेंस Bank के लिए लाइसेंस प्राप्त करने वाला पहला अर्बन कोऑपरेटिव Bank कौन सा बना है? तो ये बन गया शिवालिक मर्केंटाइल Bank. कौन सा? शिवालिक मर्केंटाइल सहकारी Bank. ये हमारे देश का पहला अर्बन कोऑपरेटिव Bank बना है जिसको लघु वित्त Bank का लाइसेंस दिया गया। तो ऑप्शन बी डी होगा यहाँ पर करेक्ट। तो याद रखिएगा उत्तर प्रदेश का ये Bank है जिसको यहाँ पर लाइसेंस दिया गया। अगला प्रश्न है कि पीएम नरेंद्र मोदी ने किन राज्यों के बीच रेवाड़ी मदार फ्रेट कॉरिडोर सेक्शन का उद्घाटन किया है? तो इसका जो उद्घाटन है वो किया गया राजस्थान और हरियाणा के बीच में। ऑप्शन यहाँ पर आपका बी हो जाएगा करेक्ट। इसके अलावा आपको ध्यान रखना है कि जो हमारे पीएम महोदय हैं उनके द्वारा जो विश्व की पहली डबल स्टैक 1.5 किलोमीटर लंबी ट्रेन है उसको भी यहाँ पर रवाना किया गया। तो ये आपको याद रखना है कि हरियाणा और राजस्थान के बीच में जो हमारा वेस्टर्न डेडिकेटेड फ्रेट कॉरिडोर है उस पर इसका निर्माण हुआ है। अगला प्रश्न आपके सामने है कि January 2021 में खेलो इंडिया आइस हॉकी टूर्नामेंट के दूसरे संस्करण का आयोजन कहाँ पर हुआ है? तो इसका आयोजन आपका हुआ है कहाँ पर? लद्दाख में। कहाँ पर? लद्दाख में हुआ, यानी कि ऑप्शन आपका डी हो जाएगा करेक्ट। तो ध्यान रखेंगे लद्दाख में आपको मिलेगा चिकटन। चिकटन में आपके खेलो इंडिया आइस हॉकी टूर्नामेंट की शुरुआत हुई और चिकटन की जो महिलाएं हैं पहली बार इसमें शामिल हो रही हैं। तो ऑप्शन हमारा यहाँ पर डी हो जाएगा करेक्ट। नेक्स्ट है कि पुरुषों के टेस्ट मैच में चौथे अंपायर की भूमिका निभाने वाली पहली महिला कौन बनी है? तो नाम इनका है क्लेयर पोलोसैक। क्या नाम है? क्लेयर पोलोसैक इनका नाम है। तो ऑप्शन हमारा यहाँ पर ए हो जाएगा करेक्ट। ध्यान आपको ये रखना है कि क्लेयर पोलोसैक आपके अमेरिका ऑस्ट्रेलिया की हैं और भारत और ऑस्ट्रेलिया के बीच में जो टेस्ट मैच हुआ था इस साल की शुरुआत में, उसमें इन्होंने चौथे अंपायर की भूमिका निभाई थी। तो ऑप्शन आपका ए हो जाएगा यहाँ पर करेक्ट। अगला है कि उत्तर पूर्वी भारत का जो पहला खेलो इंडिया स्पोर्ट्स स्कूल है, इसकी स्थापना किस राज्य में की गई? तो इसकी स्थापना आपकी हुई है कहाँ पर? मेघालय में। मेघालय में इसकी स्थापना हुई। तो ऑप्शन हमारा यहाँ पर डी हो जाएगा करेक्ट। नेक्स्ट है कि केंद्र केंद्र सरकार के द्वारा किसकी अध्यक्षता में लद्दाख केंद्र शासित प्रदेश की भाषा, संस्कृत व भूमि संरक्षण के लिए समिति का गठन किया गया? तो इस समिति के अध्यक्ष होंगे हमारे गृह राज्य मंत्री जी किशन रेड्डी साहब। कौन है? जी किशन रेड्डी। तो ऑप्शन आपका यहाँ पर सी हो जाएगा करेक्ट। क्या होगा? सी यानी कि जी किशन रेड्डी हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि January 2021 में किस देश में अंतर्राष्ट्रीय जलवायु अनुकूलन सम्मेलन यानी कि कास 21 का आयोजन किया गया? तो ध्यान रखिएगा, वर्चुअल तरीके से इसका आयोजन हुआ और नीदरलैंड ने की है इसकी मेजबानी। किसने? नीदरलैंड ने, यानी कि आपका सी हो जाएगा करेक्ट। तो 25 से 26 January को इसका आयोजन किया गया था। नाम था क्लाइमेट एडाप्टेशन समिट 2021। अगला प्रश्न है कि January 2021 में जे के सिवन किस बैंक के एमडी और सीईओ के पद पर नियुक्त किए गए? तो ये आपके बन गए हैं कोटक सॉरी धनलक्ष्मी बैंक के। किसके? धनलक्ष्मी बैंक के एमडी और सीईओ बने हैं, नाम है जे के सिवन। तो ऑप्शन यहाँ पर बी हो जाएगा करेक्ट। धनलक्ष्मी बैंक के बारे में आपको ये भी ध्यान रखना है कि जो इसका हेडक्वार्टर है वो आपको मिलेगा केरल के त्रिशूर में। अगला प्रश्न है कि वर्ष 2021 के गणतंत्र दिवस के अवसर पर मुख्य अतिथि कौन रहे थे? तो याद रखिएगा बोरिस जॉनसन को हमने बुलाया था, लेकिन उनके यहाँ कोरोना फैल गया था तो वो आए नहीं थे। तो इसीलिए हमारा कोई भी मुख्य अतिथि नहीं रहा, क्योंकि कोरोना उस समय तगड़ा फैला हुआ था, कोई भी देश का यहाँ पर नेता आने को तैयार नहीं था उस समय। तो डी हो जाएगा यहाँ पर करेक्ट। आपको ये ध्यान रखना है कि 1950 में जब पहली बार हमारी परेड हुई थी तो उस समय जो आपके इंडोनेशिया के राष्ट्रपति थे सुकर्णो, वो हमारे मुख्य अतिथि रहे थे। पिछले साल थे आपके जेयर बोल्सोनारो ब्राजील वाले, और उसके पहले 2019 में थे सिरिल रामाफोसा जो कि आपके दक्षिण अफ्रीका के राष्ट्रपति हैं। तो इस साल हमारे यहाँ पर कोई भी मुख्य अतिथि नहीं था। और इससे पहले उन्नीस सौ छियासठ में जब हमारे प्रधानमंत्री लाल बहादुर शास्त्री जी की डेथ हुई थी तो उस साल भी कोई मुख्य अतिथि नहीं था। अगला प्रश्न है कि वर्ष 2021 के गणतंत्र दिवस परेड में किस अर्धसैनिक बल ने पहली बार अपनी झांकी को प्रस्तुत किया है? तो दो हमारे बल थे, एक तो था सीआरपीएफ और दूसरा था एनएसजी। तो इन दोनों अर्धसैनिक बलों के द्वारा पहली बार झांकी को प्रस्तुत किया गया? तो ए हो जाएगा आपका यहाँ पर करेक्ट, सीआरपीएफ और एनएसजी ने पहली बार प्रस्तुत किया था। अगला प्रश्न है कि किस राज्य की सरकार के द्वारा कृषि पंप बिजली कनेक्शन नीति की शुरुआत की गई? तो ये जो आपकी नीति है इसे शुरू किया है महाराष्ट्र की सरकार ने, यानी कि ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा करेक्ट। तो बस आपको याद रखना है कि जो भी हमारे किसान हैं वह तत्काल बिजली कनेक्शन ले सकते हैं, ऐसी सुविधा इस नीति के अंतर्गत प्रदान की जानी है, तो बी होगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि January 2021 में किस अभिनेता के द्वारा जो फौजी नाम का मोबाइल एक्शन गेम है इसको लॉन्च किया गया? तो इसे लॉन्च कर दिया है अक्षय कुमार ने। किसने? अक्षय कुमार ने लॉन्च किया है, तो ऑप्शन आपका सी हो जाएगा करेक्ट। 26 January के दिन इसको लॉन्च किया गया। फौजी का पूरा नाम भी आपसे पूछा जा सकता है, तो पूरा नाम है फियरलेस एंड यूनाइटेड गार्ड्स। क्या नाम है? फियरलेस एंड यूनाइटेड गार्ड्स, ये आपको याद रखना है। अगला प्रश्न है कि January 2021 में जारी कोरोना वायरस परफॉर्मेंस इंडेक्स में हमारा देश किस स्थान पे रहा है? तो ध्यान रखेंगे हमारा देश इसमें रहा एट्टी सिक्स्थ पोजीशन पे। किस पे? छियासीवें स्थान पे रहा है। ऑस्ट्रेलिया की लोवी इंस्टीट्यूट के द्वारा इस रिपोर्ट को जारी किया गया और इसमें आपका टॉप पे रहा था न्यूजीलैंड, यानी कि सबसे अच्छा मैनेज किया था न्यूजीलैंड ने। ऑप्शन यहाँ पर डी हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि भारतीय एयरटेल ने किस शहर में भारत में जो अपना पहला फाइव जी का ट्रायल है वो किया है? तो इन्होंने किया था हैदराबाद में। कहाँ पर? हैदराबाद में इन्होंने ट्रायल किया था, तो ऑप्शन आपका सी हो जाएगा करेक्ट। तो ध्यान रखेंगे हमारे देश की पहली कंपनी है भारती एयरटेल, जिसने हैदराबाद में फाइव जी का ट्रायल किया था। अगला प्रश्न है कि अयोध्या में किस परियोजना के अंतर्गत पाँच एकड़ भूमि पर मस्जिद परियोजना की शुरुआत हुई है? तो ध्यान रखिएगा इसका नाम है धनीपुर परियोजना। क्या नाम है? धनीपुर परियोजना नाम है, तो ऑप्शन आपका ए हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि गांधी जी के पुण्यतिथि के अवसर पर शहीद दिवस कब मनाया जाता है? तो शहीद दिवस आपका होता है तीस January को, क्योंकि तीस January उन्नीस सौ अड़तालीस को नाथूराम के द्वारा पूज्य हमारे महात्मा गांधी जी, जो कि राष्ट्रपिता भी हैं, उनकी हत्या की गई थी। तो ऑप्शन आपका यहाँ पर सी यानी कि तीस January हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि माइक्रोसॉफ्ट के द्वारा किस शहर में तीसरे इंडिया डेवलपमेंट सेंटर सुविधा शुरू करने की घोषणा की गई? तो इससे पहले माइक्रोसॉफ्ट के द्वारा बेंगलुरु और आपके हैदराबाद में इंडिया डेवलपमेंट सेंटर की सुविधा शुरू की जा चुकी है और अब ये शुरू करेंगे दिल्ली एनसीआर यानी कि नोएडा में। तो ऑप्शन हमारा ए हो जाएगा यहाँ पर करेक्ट। तो दिल्ली एनसीआर यानी कि नोएडा में इसकी शुरुआत की जानी है। अगला प्रश्न है कि प्रत्येक वर्ष राष्ट्रीय तटरक्षक बल दिवस कब मनाया जाता है? तो ये जो दिवस है हर साल हमारा होता है एक फरवरी को। कब? एक फरवरी को ये मनाया जाता है और इस साल हमारे तटरक्षक बल का पैंतालीसवां स्थापना दिवस था। तो ध्यान रखिएगा एक फरवरी को हर साल हम लोग राष्ट्रीय तटरक्षक बल दिवस मनाते हैं। अच्छा, कमेंट में जरा ये बताइएगा कि हमारा जो तटरक्षक बल है उसके इस समय प्रमुख कौन है, उनका नाम आपको कमेंट में बताना है।
अगला प्रश्न है कि इनमें से कौन सा कथन गलत है। देखिए चार स्टेटमेंट, अब पांच स्टेटमेंट दिए गए हैं, आपको बताना है कौन सा गलत है। पहला है कि वर्ष 1971 में रामसर समझौता हुआ था, बिल्कुल करेक्ट है। प्रत्येक वर्ष 2 फरवरी को विश्व आर्द्रभूमि दिवस मनाया जाता है, ये भी बिल्कुल सही है। इस बार का विषय क्या था? तो आर्द्रभूमि और जल, यानी कि वेटलैंड्स एंड आपका वाटर। बर्निंग नहीं है भाई, जल रहा है, ये वाटर आपका होगा, बर्निंग नहीं है, वाटर हो जाएगा। रामसर इराक का एक शहर है, ये भी बिल्कुल गलत है क्योंकि ये ईरान का शहर है और हमारे देश में कुल वेटलैंड की संख्या 42 है। तो ऑप्शन आपका यहाँ पर डी हो जाएगा करेक्ट, क्योंकि ये आपका इनकरेक्ट है, तो ऑप्शन हमारा यहाँ पर डी होगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि फरवरी 2021 में एशियाई क्रिकेट परिषद के अध्यक्ष के रूप में किसे चुना गया? तो यहाँ पर चुने गए हैं जय शाह। क्या नाम है? जय शाह इनका नाम है, तो ऑप्शन हमारा बी हो जाएगा करेक्ट। तो ध्यान रखिएगा बीसीसीआई के इस समय हमारे सेक्रेटरी हैं जय शाह, बहुत ही महान खिलाड़ी भी हैं, तो ये आपके अब एशियन क्रिकेट काउंसिल के नए अध्यक्ष बन गए हैं। अगला प्रश्न है कि फरवरी 2021 में भारतीय नौसेना ने कितने वर्षों की सेवा के बाद fast attack craft in fact T eighty one को डिकमीशन कर दिया? तो इसने 20 वर्ष से ज़्यादा समय तक सेवा की थी और अब ये हो चुका है डिकमीशन, तो ऑप्शन हमारा सी हो जाएगा करेक्ट। ध्यान रखिएगा कि इसे डिकमीशन कहाँ पर किया गया? मुंबई में। तो ये भी आपसे पूछा जा सकता है। इनफैक्ट टी एट्टी वन यानी कि Indian naval fast attack craft T eighty one को अभी मुंबई में आपके डिकमीशन किया गया। अगला प्रश्न है कि फरवरी 2021 में जो पहला हमारे देश का जेंडर पार्क है वो कहाँ पर शुरू हुआ है? तो ये शुरू हो गया है केरल में। कहाँ पर हुआ है? केरल में हुआ है। तो ऑप्शन हमारा ए हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि फरवरी 2021 में किसके द्वारा innovation sandbox web portal launch किया गया? तो बस आपको याद रखना है कि हमारे देश में नवाचार को बढ़ावा देने के लिए बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज ने सेबी के साथ में मिलकर के इनोवेशन सैंडबॉक्स वेब पोर्टल को लॉन्च किया है। तो आपका ऑप्शन यहाँ पर डी हो जाएगा करेक्ट। क्या होगा? डी हो जाएगा यहाँ पर करेक्ट। अगला प्रश्न है जो कि और ज़्यादा महत्वपूर्ण है कि ऑक्सफोर्ड के द्वारा किस शब्द को 2020 के लिए हिंदी शब्द ऑफ द ईयर चुना गया? तो इस शब्द का नाम है आत्मनिर्भरता। 2020 के लिए आत्मनिर्भरता है और 2019 के लिए था संविधान। तो ऑप्शन यहाँ पर हमारा बी हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि फरवरी 2021 में किस देश ने वर्ल्ड मेंस हैंडबॉल चैंपियनशिप का खिताब जीता है? तो इसका जो आयोजन है वो हुआ था मिस्र में और इसका खिताब जीता है डेनमार्क ने। तो ऑप्शन यहाँ पर हमारा बी यानी कि डेनमार्क हो जाएगा करेक्ट। ध्यान रखिएगा फाइनल मुकाबला डेनमार्क और स्वीडन के बीच में खेला गया। किसके? डेनमार्क और स्वीडन के बीच में, जिसमें डेनमार्क ने स्वीडन को हरा दिया था। आयोजन आपके हुआ था इजिप्ट में। तो ए होगा, बी होगा यहाँ पर करेक्ट।
चलिए अगला प्रश्न है कि फरवरी 2021 में यलहंका एयरफोर्स स्टेशन पर किसके द्वारा एरो इंडिया 2021 का उद्घाटन हुआ? बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण प्रश्न है। एरो इंडिया इस साल आपका हुआ था बेंगलुरु में और इसका जो उद्घाटन हुआ वो हमारे किया रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने। थीम भी आपसे पूछी जाती है तो ध्यान रखिएगा, इस बार की आपकी विषय रहा था कॉन्सीव इंडिजिनाइज कोलैबोरेट, ये इस बार का विषय रहा था, तो ये आपके बेंगलुरु में आयोजित किया गया। अगला प्रश्न है कि मई 2021 में जारी ग्लोबल प्राइम रेजिडेंशियल इंडेक्स में दिल्ली कौन से स्थान पर रहा है? तो दिल्ली यहाँ पर रहा है बत्तीसवें स्थान पे। किस पे? दिल्ली बत्तीसवें पे रहा। तो उसके अलावा जो चाइना का शेंजेन है ये पहले पे रहा, शंघाई दूसरे पे और गुआंगजो रहा है तीसरे स्थान पर। बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण रिपोर्ट ये नहीं है तो थोड़ा बस ध्यान रखिएगा। अगला प्रश्न है कि फॉर्च्यून के द्वारा जारी विश्व के महानतम नेता 2021 की सूची में कौन रहा है शीर्ष पर? तो आपके न्यूजीलैंड की जो पीएम है यानी कि जैसिंडा अर्डर्न, ये हमारी रही हैं यहाँ पर शीर्ष पर। रहने के पीछे का कारण क्या है? क्योंकि आप सभी को ये पता होगा कि पिछले साल जो पूरी दुनिया कोविड नाइन्टीन से प्रभावित हुई थी, उस दौरान जो जैसिंडा अर्डर्न थी इनके द्वारा सबसे बेहतरीन काम किया गया था। तो ये आपकी रही हैं यहाँ पर किस स्थान पे? टॉप पोजीशन पर। सी हो जाएगा करेक्ट। टोटल 50 लोगों की सूची है और उसमें एक हमारे देश से भी शामिल हो गए हैं, नाम इनका है अदार पूनावाला। क्या नाम है? अदार पूनावाला, यानी कि सीरम इंस्टीट्यूट ऑफ इंडिया के सीईओ हैं, ये भी इसमें 10वें स्थान पर रहे हैं। अगला प्रश्न है कि पर्यावरण जोखिम आउटलुक 2021 के अनुसार सबसे ज़्यादा कौन सा शहर प्रभावित है? तो सबसे ज़्यादा जो आपके रिस्क पर शहर है उसका नाम है जकार्ता। क्या नाम है? जकार्ता आपके सबसे रिस्क पर है। दिल्ली हमारा दूसरे स्थान पे और चेन्नई रहा है तीसरे स्थान पर। अगर आपसे पूछा जाए कि दुनिया का सबसे बेहतर शहर कौन है इसके हिसाब से, तो वो आपका है ग्लासगो, यानी कि इसके ऊपर आपके क्लाइमेट चेंज या फिर इस प्रकार की जो अन्य भी दबी आपदा होती हैं उनका ज़्यादा प्रभाव नहीं पड़ेगा। अगला प्रश्न है कि मई 2021 में जारी स्मार्ट सिटी मिशन के क्रियान्वयन में कौन सा राज्य शीर्ष पर रहा है? तो यहाँ पर आपका शीर्ष रहा है झारखंड। कौन सा रहा है? झारखंड रहा है। लेकिन आपको इसके साथ साथ ये भी ध्यान रखना है कि झारखंड हमारा पहली बार आया पहले स्थान पर, और पीएम मोदी के द्वारा 2015 में हमारे देश के 100 शहरों को स्मार्ट शहर बनाने के लिए इसकी शुरुआत की गई थी, तो बी हो जाएगा आपका करेक्ट। अगला प्रश्न है कि भारत सरकार के द्वारा जारी रिपोर्ट के अनुसार वित्तीय वर्ष 2021 में भारत को किस देश से सबसे ज़्यादा एफडीआई प्राप्त हुआ? तो सबसे ज़्यादा एफडीआई हमको मिलता है सिंगापुर से। कहाँ से? सिंगापुर से मिलता है, तो ऑप्शन यहाँ पर आपका डी हो जाएगा करेक्ट। अब ये सारी चीज़ें भी आपको ध्यान रखनी है। देखिए वाणिज्य और उद्योग मंत्रालय की रिपोर्ट है, यानी कि सरकार की रिपोर्ट है, तो यहाँ से ही प्रश्न पूछे जाएंगे। भारत को कुल इक्यासी दशमलव बहत्तर बिलियन एफडीआई मिला पिछले साल, जिसमें उनतीस परसेंट हमको मिला है सिर्फ सिंगापुर से। 2020 का जो हमारा वित्तीय वर्ष था उसकी तुलना में 21 वाले में 19 परसेंट की वृद्धि हुई है। सबसे ज़्यादा जो एफडीआई हमको मिला है वो मिला है आपके हार्डवेयर सेक्टर में, कंप्यूटर और हार्डवेयर में सबसे ज़्यादा मिला। राज्यों में सबसे ज़्यादा मिला है गुजरात को, तो ध्यान रखेंगे ऑप्शन डी सिंगापुर होगा करेक्ट।
अगला प्रश्न है कि विश्व बैंक के देशों के द्वारा प्राप्त प्रेषित धन के ऊपर जारी रिपोर्ट में कौन सा देश शीर्ष पर रहा है? तो सबसे ज़्यादा जो रेमिटेंस है वो मिलता है हमारे देश भारत को। किसे? भारत को मिलता है। जाहिर सी बात है हमारे देश के लोग ज़्यादा जाते हैं सऊदी अरब, कतर या इस प्रकार के अन्य देशों में कमाने, तो सबसे ज़्यादा जो रेमिटेंस है वो हमारे देश को मिलता है। अच्छा, सबसे ज़्यादा किस देश से भेजा जाता है रेमिटेंस? तो उस देश का नाम है अमेरिका। अमेरिका से सबसे ज़्यादा रेमिटेंस दूसरे देशों में भेजा जाता है। अगला प्रश्न है कि अप्रैल 2021 में किस राज्य की बी सविता श्री महिला इंटरनेशनल चेस मास्टर बनी है? तो ये आपके हैं तमिलनाडु की। कहाँ की हैं? तमिलनाडु की हैं। तो ऑप्शन हमारा डी हो जाएगा यहाँ पर करेक्ट। अगला प्रश्न है कि मई 2021 में जारी आईसीसी टेस्ट प्लेयर रैंकिंग में कौन सा खिलाड़ी शीर्ष पर रहा है? तो शीर्ष पर यहाँ पर आपके रहे हैं केन विलियमसन। यहाँ पर देख सकते हैं केन विलियमसन जो कि कप्तान थे न्यूजीलैंड क्रिकेट टीम के, ये रहे हैं शीर्ष पर। गेंदबाजों में रहे हैं पैट कमिंस और ऑलराउंडर में रहे थे जेसन होल्डर। अगला प्रश्न है कि मई 2021 में कौन चौथी बार विश्व स्नूकर चैंपियन बना है? तो नाम इनका है मार्क सेल्वी। क्या नाम है? मार्क सेल्वी इनका नाम है। और ध्यान रखिएगा चौथी बार ये आपके यहाँ पर चैंपियन बन गए हैं। किसके? हमारा जो विश्व स्नूकर चैंपियनशिप होता है, काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण है, तो ध्यान रखिएगा क्योंकि स्नूकर का सबसे बड़ा खेल है, तो मार्क सेल्वी इसके चौथी बार विजेता बने हैं। अगला प्रश्न है कि प्रणति नायक जिन्होंने टोक्यो ओलंपिक 2021 के लिए क्वालिफाई किया, किस खेल से संबंधित है? तो इनकी बात करें तो ये हमारे जिम्नास्ट के खिलाड़ी हैं। किसकी हैं? जिम्नास्ट के खिलाड़ी हैं। तो बी आपका हो जाएगा यहाँ पर करेक्ट। क्या होगा? बी आपका हो जाएगा यहाँ पर करेक्ट। अगला प्रश्न है कि मई 2021 में विश्व एथलेटिक्स दिवस कब मनाया जाता है? अच्छे से ध्यान रखिएगा कि ये दिवस हर साल आपके वर्ल्ड एथलीट के द्वारा घोषित किया जाता है। 2020 की बात करते हैं तो आपका 7 मई को मनाया गया था, लेकिन इस साल आपका ये 5 मई को मनाया गया है। तो ध्यान रखेंगे 2021 में 5 मई को था। ऑप्शन हमारा यहाँ पर बी हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि वर्ष 2021 के लॉरियास वर्ल्ड स्पोर्ट्स अवार्ड में स्पोर्ट्समैन ऑफ द ईयर का पुरस्कार किसने जीता है? तो ये पुरस्कार यहाँ पर जीत लिया किसने? आपके रफाइल नडाल ने। किसने? स्पेन के जो टेनिस खिलाड़ी हैं चैंपियन, 13 बार जिन्होंने आपके फ्रेंच ओपन को जीता हुआ है, ये इस साल स्पोर्ट्समैन ऑफ द ईयर रहे हैं पुरुष कैटेगरी में। तो सी हो जाएगा आपका करेक्ट। अगला प्रश्न है कि वर्ष 2021 के लॉरियास वर्ल्ड स्पोर्ट्स अवार्ड में sports women of the year कौन रही हैं? तो ये रही हैं आपकी नाओमी ओसाका, जो कि जापान की खिलाड़ी हैं। तो ऑप्शन इसके लिए ए हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि वर्ष 2021 के लॉरियास वर्ल्ड स्पोर्ट्स अवार्ड में लाइफ टाइम अचीवमेंट पुरस्कार किसने जीता? तो ये पुरस्कार जीता है बिली जीन किंग ने। किसने? बिली जीन किंग ने जीता। तो डी हो जाएगा आपका करेक्ट। बाकी ये सारी चीज़ें मैंने यहाँ पर लिख भी दी हैं, तो यहाँ से आप इसे पढ़ सकते हैं।
अगला प्रश्न है कि मई 2021 में स्पेनिश ग्रैंड प्रिक्स का खिताब जीतने वाले लुइस हैमिल्टन किस टीम के सदस्य हैं? तो लुइस हैमिल्टन हमारे यूके देश के खिलाड़ी हैं और इनकी टीम है मर्सिडीज, यानी कि मर्सिडीज की ये रेसर हैं। तो ऑप्शन आपका बी हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि मई 2021 में जो मैड्रिड ओपन महिला एकल का खिताब है ये किसने जीत लिया है? तो इसे जीता है एरिना सबालेंका ने। किसने जीता? एरिना सबालेंका ने जीता, जो कि आपके बेलारूस की खिलाड़ी हैं और इन्होंने विश्व की नंबर एक खिलाड़ी एस्ले बार्टी को हरा दिया था फाइनल में। तो ऑप्शन आपका यहाँ पर डी यानी कि एरिना सबालेंका हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि मई 2021 में मैड्रिड ओपन के पुरुष एकल का खिताब किसने जीता? तो ये जीत लिया जर्मनी के अलेक्जेंडर जियोरेव ने। किसने? अलेक्जेंडर जियोरेव ने। तो ए हो जाएगा आपका यहाँ पर करेक्ट। अगला प्रश्न है कि छाछठवें फिल्म फेयर पुरस्कारों में किस फिल्म को बेस्ट फिल्म का पुरस्कार दिया गया? तो बेस्ट फिल्म आपकी रही है यहाँ पर थप्पड़। कौन सी? थप्पड़ हमारी बेस्ट फिल्म रही है। तो ऑप्शन आपका यहाँ पर सी हो जाएगा करेक्ट। ध्यान रखिएगा कि इसके जो निदेशक हैं उनका नाम है अनुभव सिन्हा। क्या नाम है? अनुभव सिन्हा। तो ऑप्शन हमारा सी हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि छाछठवें फिल्मफेयर पुरस्कारों में किसे आपके बेस्ट निर्देशक का पुरस्कार दिया गया? तो बेस्ट निर्देशक का जो पुरस्कार है वो मिला है ओम राउत को। किसे? ओम राउत को मिला, यानी कि ऑप्शन ए हो जाएगा करेक्ट। ओम राउत कौन है? तो तानाजी द अनसंग वॉरियर नाम की जो मूवी थी उसी के डायरेक्टर हैं ओम राउत। अगला प्रश्न है कि छाछठवें फिल्मफेयर पुरस्कारों में जो बेस्ट अभिनेता का पुरस्कार है ये किसे दिया गया? तो बेस्ट अभिनेता का पुरस्कार मिला है इरफान खान को। किसे? इरफान खान को मिला बेस्ट अभिनेता का पुरस्कार। मूवी का नाम है अंग्रेजी मीडियम। क्या नाम है? मूवी का नाम है अंग्रेजी मीडियम। तो आपका यहाँ पर बी हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि छाछठवें फिल्मफेयर पुरस्कारों में बेस्ट अभिनेत्री का जो पुरस्कार है ये किसे दिया गया? जी हाँ, कंगना रनौत को भैया नहीं मिला है, ये मिला है तापसी पन्नू को। रनौत को मिला था आपके उसमें जिसमें ये रन आउट हो गई थी, यानी कि राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कारों में तापसी पन्नू को मिला है उसी थप्पड़ मूवी के लिए। तो डी हो जाएगा आपका करेक्ट। ध्यान रखिएगा थप्पड़ मूवी के लिए तापसी पन्नू को बेस्ट अभिनेत्री का पुरस्कार मिला है। अगला प्रश्न है कि छाछठवें फिल्मफेयर पुरस्कारों का आयोजन कहाँ पर किया गया? बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण प्रश्न है, क्योंकि जो आपका पैंसठवां वाला हुआ था ऐसा पहली बार हुआ था कि मुंबई के बाहर आयोजन हुआ था, तो वो आपका हुआ था गुवाहाटी में। कहाँ पर? गुवाहाटी में। और हर साल ये आपका होता है मुंबई में, तो इस साल भी मुंबई में हुआ। ऑप्शन हमारा यहाँ पर सी हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि छाछठवें फिल्मफेयर पुरस्कारों में बेस्ट सपोर्टिंग एक्टर का जो पुरस्कार है ये किसे दिया गया? तो ये मिला है सैफ अली खान को। मूवी का नाम क्या है? तो मूवी का नाम है वही तान्हाजी द अनसंग वॉरियर। तो आपने देखा होगा विलेन का रोल इन्होंने किया था, शानदार रोल था। तो आपका सैफ अली खान हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि छाछठवें फिल्मफेयर पुरस्कारों में जो बेस्ट सपोर्टिंग अभिनेत्री का पुरस्कार है ये किसे दिया गया? तो ये दिया गया यहाँ पर फारूक जफर को। ये आप देख सकते हैं फारूक जफर, जिन्होंने गुलाबो सिताबो मूवी में एक्टिंग किया था, इसके लिए इनको बेस्ट सपोर्टिंग अभिनेत्री का पुरस्कार मिला था।
अगला प्रश्न है कि छाछठवें फिल्म फेयर पुरस्कारों में जो बेस्ट म्यूजिक निर्देशक का पुरस्कार है ये किसे दिया गया? तो ये मिला है प्रीतम साहब को। किसे? प्रीतम साहब को लूडो मूवी के लिए बेस्ट म्यूजिक डायरेक्टर का पुरस्कार दिया गया। अगला प्रश्न है कि छाछठवें फिल्म फेयर पुरस्कारों में मेल कैटेगरी में बेस्ट प्लेबैक सिंगर का पुरस्कार किसे मिला? तो ये मिला है राघव चैतन्य को। किस गाने के लिए? एक टुकड़ा धूप। क्या नाम है गाने का? एक टुकड़ा धूप नाम है। थप्पड़ मूवी का ये गाना था जिसके लिए इनको बेस्ट प्लेबैक सिंगर का पुरस्कार मिला है। अगला प्रश्न है कि छाछठवें फिल्म फेयर पुरस्कारों में फीमेल कैटेगरी में बेस्ट प्लेबैक सिंगर का पुरस्कार किसे दिया गया? तो ये पुरस्कार मिला है आशीष कौर को। किसे? आशीष कौर को मिला है। मलंग मूवी में इन्होंने गाना गाया था, तो ध्यान रखिएगा मलंग हो जाएगा यहाँ पर करेक्ट। और ये मिला है आशीष कौर को। अगला प्रश्न है कि छाछठवें फिल्म फेयर पुरस्कारों में किस फिल्म ने सबसे ज़्यादा पुरस्कार जीते? तो ये जीता है आपके थप्पड़ ने। अब ये मैंने आपको इसलिए करवा दिया क्योंकि जो हमारा पैंसठवां वाला था उसमें लगभग तेरह अवार्ड जीता था किसने? गली बॉय मूवी ने। तो ये अभी तक का सर्व, सब, सबसे ज़्यादा है, यानी कि इतने पुरस्कार कभी भी एक फिल्म ने नहीं जीते थे, तो ये भी आपको यहाँ से याद रखना है। अगला प्रश्न है कि छाछठवें फिल्म फेयर पुरस्कारों में लाइफ टाइम अचीवमेंट का पुरस्कार किसे मिला है? तो लाइफ टाइम अचीवमेंट वाला जो पुरस्कार है ये दिया गया किसे? इरफान खान को। तो बेस्ट अभिनेता का पुरस्कार, लाइफ टाइम अचीवमेंट का पुरस्कार दोनों ही मिला इरफान खान को, तो आपका बी हो जाएगा यहाँ पर करेक्ट। अगला प्रश्न है कि चेमान चेरी कुन्नी रमन नायर जिनका हाल ही में निधन हुआ वे किस शास्त्रीय नृत्य के उस्ताद थे, यानी कि किसमें आपके मास्टर थे? तो इस नृत्य का नाम है कथकली। क्या नाम है? कथकली इनका नाम है। तो अभी आपके मार्च महीने में इनका निधन हुआ है। ऑप्शन हमारा सी हो जाएगा करेक्ट। और बात हुई है कथकली की, तो ध्यान रखिएगा ये आपके केरल राज्य का लोक शास्त्रीय नृत्य है। अगला प्रश्न है कि मई 2021 में सड़कों पर चालक रहित कारों को अनुमति प्रदान करने वाला विश्व का पहला देश कौन बन गया है? तो इस देश का नाम है यहाँ पर यूके। कौन सा देश है? यूके है। तो ऑप्शन हमारा डी हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि मई 2021 में किसके द्वारा एमएसएमई के लिए सहवास और आरोग्य नामक ऋण योजनाओं की शुरुआत हुई है? तो ये योजनाएं शुरू की गई हैं सिडबी के द्वारा। किसके द्वारा? सिडबी के द्वारा। तो ऑप्शन हमारा ए हो जाएगा करेक्ट। सिडबी की बात हुई है तो ध्यान रखेंगे दो अप्रैल 1990 को स्थापना हुई थी, मुख्यालय आपको मिलेगा लखनऊ में। अगला प्रश्न है कि मई 2021 में अमिताभ चौधरी को किस बैंक के एमडी और सीईओ के रूप में पुनः नियुक्त किया गया? तो ये आपके बने हैं एचडीएफसी बैंक के, सॉरी एक्सिस बैंक के। एचडीएफसी के तो शशिधर जगदीशन है, एक्सिस बैंक के एक बार फिर से बन गए हैं अमिताभ चौधरी, तो सी आपका हो जाएगा करेक्ट। और बात हुई है एक्सिस बैंक की, तो ध्यान रखिएगा इसका जो मुख्यालय है वो आपको मिलेगा मुंबई में। अगला प्रश्न है कि वर्ष 2021 के लिए जारी ब्रांड फाइनेंस इंश्योरेंस में एलआईसी सबसे मूल्यवान ब्रांड किस स्थान पर रहा है? तो सबसे मूल्यवान ब्रांड की सूची में एलआईसी यहाँ पर रहा है दसवें स्थान पर। किस पे रहा है? दसवें स्थान पर रहा है। तो ऑप्शन हमारा डी हो जाएगा करेक्ट। अगर आपसे ये पूछ लिया जाए गलती से कि सबसे मूल्यवान ब्रांड कौन सा है, तो ये है पिंग इन इंश्योरेंस, जो कि है चाइना का, तो ये भी आपको याद रखना है।
अगला प्रश्न है कि प्रत्येक वर्ष अंतर्राष्ट्रीय श्रमिक दिवस कब होता है? तो सिंपल सा प्रश्न है, ये एक मई को मनाया जाता है, क्योंकि इसी दिन आपके अमेरिका में अठारह में एक आंदोलन हुआ था, जिसके अंतर्गत ये मांग की गई थी कि 12 घंटे का जो आपका वर्किंग आवर होता है इसको घटा करके आठ वर्ष, बारह वर्ष मैंने बोला नहीं, बारह घंटे का, इसको घटा करके आठ घंटे का किया जाए। तो ध्यान रखेंगे ऑप्शन हमारा ए होगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि बी आर ओ यानी कि बॉर्डर रोड ऑर्गेनाइजेशन की कमांडिंग अधिकारी के रूप में नियुक्त होने वाली पहली महिला कौन बनी है? तो नाम इनका है वैशाली हिवासे। क्या नाम है? वैशाली हिवासे इनका नाम है। तो ध्यान रखिएगा इनकी अभी नियुक्ति हुई है। बाकी बी आर ओ की बात करते हैं तो सात मई उन्नीस सौ साठ को स्थापना हुई थी। लेफ्टिनेंट जनरल राजीव चौधरी इसके महानिदेशक हैं। अगला प्रश्न है कि मई 2021 में जापान के द्वारा किसे ऑर्डर ऑफ राइजिंग सन पुरस्कार से सम्मानित किया गया? तो ये जो पुरस्कार है ये अभी दिया गया है श्यामला गणेश को। किसे मिला है? श्यामला गणेश को मिला है। यहाँ पर ये देखिए श्यामला गणेश है, तो ऑप्शन हमारा ए हो जाएगा यहाँ पर करेक्ट। तो ध्यान रखिएगा ये आपकी शिक्षिका हैं और जापानी भाषा को ये सिखाती हैं, इसीलिए जापान की सरकार ने इनको पुरस्कार दिया है। अगला प्रश्न है कि मई 2021 में किस राज्य ने गोपबंधु संबुदिका स्वास्थ्य बीमा योजना की घोषणा की है? तो ये जो स्कीम है इसे शुरू किया है उड़ीसा ने। किसने? उड़ीसा ने शुरू किया है। इसके अंतर्गत इन्होंने क्या ये कहा है कि जो भी हमारे पत्रकार होंगे उनको दो लाख रुपए का स्वास्थ्य बीमा कवर मिलेगा और अगर कोविड नाइन्टीन के दौरान किसी भी पत्रकार की डेथ होती है तो उसके परिजनों को मिलेंगे पंद्रह लाख रुपए। तो ये शुरू किया है उड़ीसा ने। अगला प्रश्न है कि मई 2021 में भारतीय चावल अनुसंधान संस्थान के निदेशक के रूप में किसे नियुक्त किया गया? तो आपके लिए निदेशक का नाम महत्वपूर्ण ज़्यादा नहीं है। आपको ये ध्यान रखना है कि जो हमारा यहाँ पर चावल अनुसंधान संस्थान है इसका हेडक्वार्टर आपको मिलेगा कटक में। उड़ीसा का है कटक, तो वहाँ पर आपको मिलेगा रमण मीनाक्षी सुंदरम इसके नए महानिदेशक बने हैं। तो सी हो जाएगा आपका करेक्ट। अगला प्रश्न है कि बिल बोर्ड म्यूजिक अवार्ड में किसे यहाँ पर आइकन अवार्ड से सम्मानित किया गया? तो ये पुरस्कार मिला है सिंगर पिंक को। किसे मिला है? सिंगर पिंक को ये अवार्ड मिला है। तो ऑप्शन हमारा यहाँ पर डी हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि मई 2021 में किस देश में विश्व के सबसे लंबे पैदल यात्री पुल का उद्घाटन किया गया? तो ये जो पुल है ये आपके बना है पुर्तगाल में। कहाँ पर है? पुर्तगाल में बना है। तो ऑप्शन हमारा यहाँ पर सी हो जाएगा करेक्ट। तो ध्यान रखिएगा ये आपका पुल है, देख सकते हैं ये पुर्तगाल में बना है और इसकी टोटल उच्च लंबाई है 1700 फुट। तो ध्यान रखिएगा इसकी निर्माण आपके पुर्तगाल में हुआ है। अगला प्रश्न है कि मई 2021 में बी कल्याणम का निधन हुआ, वह किसके पूर्व निजी सचिव थे? तो ये आपके थे महात्मा गांधी जी के। किसके थे? महात्मा गांधी जी के ये पूर्व निजी सचिव थे और अभी इनका निधन हुआ है। तो ध्यान रखेंगे ऑप्शन हमारा यहाँ पर बी यानी कि महात्मा गांधी हो जाएगा करेक्ट। आज के वीडियो से आपके लिए आखिरी प्रश्न है कि मई 2021 में ममता बनर्जी ने लगातार कौन सी बार पश्चिम बंगाल के सीएम के रूप में शपथ लिया है? तो इन्होंने लगातार यहाँ पर तीसरी बार सीएम के रूप में शपथ लिया है। ऑप्शन हमारा यहाँ पर बी हो जाएगा करेक्ट। ध्यान आपको ये रखना है कि टोटल 294 सीटें हैं यहाँ पर, जिसमें से हमारी ममता दीदी ने 213 सीटों पर जीत हासिल की और इसी के साथ में इन्होंने एक बार फिर से सरकार बना ली है। हालांकि जहां से इन्होंने चुनाव लड़ा था नंदीग्राम से, वहां पर शुभेंदु अधिकारी ने इनको हरा दिया था। तो ऑप्शन यहाँ पर आपका बी हो जाएगा करेक्ट, यानी कि तीसरी बार इन्होंने शपथ ली है। तो इस प्रकार से 400 प्रश्नों को यहाँ पर हमने एक बार फिर से डिस्कस कर लिया है। किसी प्रश्न में अगर आपको डाउट वगैरह होता है तो आप नीचे पूछ सकते हैं, और अगर आपने यहाँ तक वीडियो को देखा है तो अपना स्कोर भी बता सकते हैं। इसके साथ साथ आप नीचे जरूर लिखिएगा एस, इससे मुझे पता चलता है कि कितने लोग आप में से ऐसे हैं जो कि वीडियो को पूरा देखते हैं। Thanks for watching. जय हिंद, जय भारत, और सबसे ज़रूरी, पढ़ेगा भारत तो बढ़ेगा भारत।